मैं प्रिय रंजन और आप देख रहे हैं Market Scientist. आज के इस एपिसोड में हम बात करेंगे अडानी ग्रुप के स्टॉक के जो क्रैश रहे हैं हिंडनबर्ग के रिसर्च के बाद। और इस समय बहुत सारे लोगों का क्वेरी है कि सर हमारे पास अडानी विलमार है, पावर है, अडानी इंटरप्राइजेस है और अंबुजा है या एन डी टी वी है या फिर अडानी ग्रीन है, तो इन सभी स्टॉक्स में क्या करना चाहिए, इन सभी पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। साथ में ही जो रिसर्च आया है इसका क्या इंपैक्ट होगा, क्या यहां से स्टॉक क्रैश होगा या ये एक अपॉर्चुनिटी है। साथ में ही हमने देखा कि अडानी के फोर लाख करोड़ से ज्यादा का वर्थ जो है पिछले दो दिन में वाइप्ड आउट होते हुए दिखा है। बहुत सारे लोगों का मानना है चूंकि हिंडनबर्ग जो है वो एक शॉर्ट सेलर है, तो बहुत सारे लोगों का मानना है कि वो इसका एक स्ट्रेटेजी है क्योंकि उसने बॉन्ड को शॉर्ट कर रखा था, तो ये रिसर्च के बदले में वो पैसे कमाने के मंशा से ये किया है जो कि अडानी की तरफ से कहा गया है। वहीं कुछ लोगों का मानना है कि ये पॉलिटिकल एक स्टंट है, जहां बी बी सी के द्वारा मोदी की डॉक्यूमेंट्री और हिंडनबर्ग के द्वारा अडानी को जो है एक फ्रॉड या स्कैमर दिखा करके ओवरऑल इंडिया की छवि ग्लोबल जो है ग्लोबल जगह पे एक बैड इमेज बनाने की कोशिश की जा रही है। तो इन सभी पॉइंट्स को बारी बारी से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जानेंगे कि हिंडनबर्ग क्या है। वो एक रिसर्च कंपनी है और अमेरिका की कंपनी है जिसने कुछ पास्ट में देखे तो कुछ ऐसा रिसर्च है जिसको सराहना करना पड़ेगा। जैसे कुछ देखेंगे अगर आप ट्विटर या फिर क्रोम पे ही निकोला और चाइना मेटल जैसे कुछ कंपनी थे जिसको लेकर के उसने रिसर्च करा था और उसके बाद वो क्रैश टाइप का होते हुए दिखा है। अडानी पे एलिगेशन क्या है? पहला एलिगेशन है कि स्टॉक प्राइस का मैनिपुलेशन और इरेगुलरिटीज को लेकर के दो बड़े संदिग्ध जो बयान है वो दिए गए हैं और अठासी क्वेश्चन पूछे गए थे जिसको अडानी ने अभी आंसर नहीं कहा। अडानी का ये कहना है कि हमारे इमेज को धूमिल करने के कारण ये बयान लगाया जा रहा है। इस समय देखेंगे तो अडानी थर्ड रिचेस्ट पर्सन से सेवेंथ नंबर पे आ गया और ऐसे ही अगर तीन चार पांच सात दिन चलेगा तो पता चला कि हिंडनबर्ग जो है वो अडानी के जगह छीन करके तीसरे नंबर पे आते हुए दिख रहा है। ये सब तो सारे पॉइंट्स डिस्कशन के रहे थे। अब इस समय स्टॉक में क्या करना चाहिए, सबसे बड़ा इस समय क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है अडानी के क्रेडिबिलिटी पे, क्योंकि ये इस समय किया गया जब अडानी इंटरप्राइजेस के एफ पी ओ लाए गए, वो भी भारतीय शेयर बाजार के इतिहास में बीस हज़ार करोड़ के एफ पी ओ हैं, जहां देखेंगे तो पहला दिन वन परसेंट के आसपास का ही सब्सक्रिप्शन दिखा है। इकतीस सौ से तैंतीस सौ के बीच का प्राइस बैंड था, लेकिन यहां देखेंगे उसके लोअर इस समय ट्रेड अट्ठाईस सौ के आसपास का दिख रहा है। बहुत सारे लोगों का एक्सपेक्टेशन था कि जो एफ पी ओ का प्राइस है वो दो हज़ार या बाईस सौ तक होते हुए दिख सकता था, लेकिन मैं इस पॉइंट्स को एग्री नहीं करता हूं। और उसी प्रकार से देखेंगे तो अडानी के तरफ से आज बयान आते हुए दिखा है कि इसके ना ही प्राइस कम होंगे और ना ही इसके बैंड जो प्राइस जो शेड्यूल किया गया है उसको आगे किया जाएगा, क्योंकि मार्केट को कभी भी पैसा से मैनिपुलेट नहीं किया जा सकता। अगर ऐसा किया जाता तो केतन पारिख को तो हटाते हैं एक समय के लिए, लेकिन नाइनटीन नाइंटी टू के स्कैम जो हर्षद मेहता का था उसमें आप देखेंगे कि मेहता के साथ S B I, L I C, even R B I उसके साथ था। तो अगर पैसा से मार्केट को मैनिपुलेट किया जाता तो वहां हो सकता था। तो इसीलिए <coughs> आपके साथ क्या चाहिए, सेंटिमेंटल सपोर्ट चाहिए। तो अडानी को भी इस समय सेंटिमेंटल सपोर्ट की जरूरी है। इससे क्या है कि कम से कम एफ पी ओ प्राइस के ऊपर अडानी इंटरप्राइजेस ट्रेड करे, क्योंकि ट्वेंटी एट हंड्रेड पे ट्रेड हो रहा है। इमीडिएट अगर थर्टी वन हंड्रेड पे नहीं जाता है, एफ पी ओ फेल होता है, तो फिर एक बड़ा फॉल मार्केट क्रैश टाइप का भी दिख सकता है। बहुत सारे लोगों का यह भी मानना है कि सर अडानी का एक्सपोजर पूरे मार्केट में है ही कितना, तो मार्केट क्यों क्रैश होगा, क्योंकि अडानी का दो ही स्टॉक है, अडानी पोर्ट और इंटरप्राइजेस। लेकिन इसमें जो बैंकिंग देखेंगे, जो बैंक का एक्सपोजर है, जिसके कारण पिछले दो दिन में सत्ताईस सौ पॉइंट्स बैंक गिरते हुए दिखे हैं। तो ओवरऑल देखेंगे तो अडानी इतना बड़ा हो गया है कि बहुत सारे अलग अलग सेक्टर से, अलग अलग बैंक से कोरिलेट करते दिख रहा है। ये सभी तो न्यूज रहा। इस समय स्टॉक होल्डर को क्या करना चाहिए? अगर आपने इंटरप्राइजेज या अडानी ग्रीन जैसे स्टॉक्स को हायर प्राइस पे खरीदा है, और अगर आपने खरीदा तो आपने कुछ एस एल लेके रखे होंगे। अगर बिना एस एल के बहुत हायर प्राइस पे खरीदे तो थोड़ा एक बार आपको सोचना चाहिए कि आपका रिस्क एपेटाइट फेवरेबल है या नहीं है। मैं नहीं मानता कि यहां से अडानी क्रैश हो जाएगा या फिर बंद हो जाएगा। तीन पर्सनली मेरे फेवरेट स्टॉक है अडानी ग्रुप से, पहला अडानी विलमार, दूसरा अडानी पोर्ट और तीसरा अंबुजा सीमेंट। अडानी विलमार में दो मेजर सपोर्ट डिमांड जोन दिख रहा है, पहला चार सौ नब्बे और दूसरा चार सौ दस। तो चार सौ नब्बे के नीचे अगर स्टॉक आता है तो मैं थोड़ा थोड़ा एकुमुलेट करना पसंद करूंगा। अडानी और विलमार के कोलैबोरेशन से अडानी विलमार बना है, जो one of the best stock और लगभग नहीं के डेट के बराबर दिख रहा है। साथ में ही दूसरा स्टॉक अडानी पोर्ट, जो निफ्टी फिफ्टी का स्टॉक है और काफी बेहतर कंपनी है, तो अडानी पोर्ट में भी अगर आप चाहें तो पाँच सौ, पाँच सौ तीस के आसपास का प्राइस मिले तो एक अपॉर्चुनिटी है। और तीसरा स्टॉक अंबुजा देखे दो सौ अस्सी, तीन सौ का प्राइस मिले तो ये तीन मुझे अपॉर्चुनिटी दिख रहा है। इसके अलावा जो भी स्टॉक है उसको आप मैसेज करेंगे, उसका प्रति उत्तर आपको जरूर।